नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों, यहाँ पर सामान्य विज्ञान के वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम लोगों ने अभी तक रसायन विज्ञान के जितने भी चार पार्ट बनाए हैं, सभी चार पार्टों में यहाँ पर रसायन विज्ञान से संबंधित सभी क्वेश्चन को पढ़ लिया है। और आज के अब टॉपिक में हम लोगों को जीव विज्ञान के प्रैक्टिस लगाना है। और जीव विज्ञान के अंतर्गत हमको क्या पढ़ना है, तो यहाँ पर देख लीजिए आपके सिलेबस के अनुसार यहाँ पर जीवों का वर्गीकरण, कोशिका, सूक्ष्म जैविक एवं संबंधित रोग, पादपों की आकारिकता, कंकाल तंत्र, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र, परिसंचरण, तंत्रिका, अंतःस्रावी प्रजनन, साथ में पोषक एवं संबंधित रोग और विविध, इतने आपको पढ़ना है। करीब आपके यहाँ पर तीन तीन टॉपिक लेके यहाँ पर बनाएंगे, करीब पाँच वीडियो में आपके यहाँ पर बायोलॉजी पूरी समाप्त हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम पूरे वीडियो इसको देखें तो आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लेना ताकि प्रत्येक वीडियो आप देख पाएँ। ठीक है, तो आइए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। बायोलॉजी का पहला टेस्ट है, जो अगले आएंगे चार पार्ट आपको बहुत ही जल्दी जल्दी यहाँ पर हम जल्दी से प्रोवाइड करा देंगे। तो पहला आपका क्वेश्चन पूछा है वर्गीकरण विज्ञान। ठीक है, वर्गीकरण विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो वर्गीकरण विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? सही जवाब आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर, अर्थात कैरोलस लीनियस। ठीक है, कैरोलस लीनियस को वर्गीकरण विज्ञान का यहाँ पर जनक कहा जाता है। ठीक है, और इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी, पुस्तक का नाम क्या है? इस, अ, सिस्टेमा। ठीक है, सिस्टेमा नेचुरी इनकी एक पुस्तक थी जो कि सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में इन्होंने लिखा था, जिसमें से जीवों के वैज्ञानिक नाम एवं उनके वर्गीकरण की व्यवस्थित प्रणाली भी प्रस्तुत किया था। अब ये बात होती है कि जैसे प्रकृति में जो तीन जगत होते हैं, आपने नाम सुना है, तीन जगत मतलब कौन? एक होता है जंतु जगत, एक होता है पादप जगत, एक तीसरा होता है खनिज। ठीक है, इन तीजों, तीन चीज़ों को हमको यहाँ पर अच्छे से पढ़ना है। तो चलते हैं यहाँ पर देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है जीवों के वैज्ञानिक नामकरण की पद्धति है। जीवों के वैज्ञानिक नामकरण की पद्धति है, तो ये आपकी पद्धति कौन सी है? द्विनाम पद्धति है। ठीक है, द्विनाम पद्धति की यहाँ पर आपका नामकरण जो है ये आपका हो जाएगा द्विनाम पद्धति की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जीवों के वर्गीकरण की आधुनिक प्रणाली में सबसे छोटी इकाई क्या है? जीवों के वर्गीकरण की आधुनिक प्रणाली में सबसे छोटी इकाई क्या है? तो सबसे छोटी आपकी इकाई क्या हो जाएगी यहाँ पर? जाति हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगी? जाति हो जाएगा। ये आधुनिकीकरण के हिसाब में, मतलब कि अगर देखा जाए कि अवरोही क्रम में, तो अवरोही क्रम में क्या होता है आपका जगत, जगत में आपका क्या हो जाएगा संघ वर्ग। ठीक है, संघ वर्ग गुण कुल वंश जाति। ठीक है, तो इस हिसाब से जो अपना जात होता है, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर सबसे छोटी आपकी इकाई होती है जाति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है। तो देखो, आपको थोड़ा सा यहाँ पर टफ लग रहे होंगे क्वेश्चन, आपको लगता है कि ऐसे क्वेश्चन नहीं होते हैं, ऐसे क्वेश्चन आप छोड़ के आते हैं, कहते हैं पता नहीं कैसा क्वेश्चन आ गया था EXAM में, ऐसे ही क्वेश्चन आपके आते हैं EXAM में, ठीक है। तो यहाँ पर छठा क्वेश्चन पढ़ते हैं, अभी आगे आएंगे तो थोड़े सरल मिलेंगे, स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा टफ दिए हैं। तो जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो यहाँ पर देख सकते हैं जंतु एवं पादप के वर्गीकरण बोला है, ठीक है। तो उसमें पहले जंतु था, ये इसमें दे दिया कंबाइंड। तो जंतुओं एवं पादपों को वैज्ञानिक वर्गीकरण की शाखा को कहते हैं। यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा आपका सिक्स का आपका बी नंबर, अर्थात उसे बोलते हैं वर्गीकी। क्या बोलते हैं? वर्गीकी कहते हैं। जीवों के वर्गीकरण की प्रक्रिया जो होती है वो आकृतिकी, परिस्थितिकी तथा आनुवंशिकी पर आधारित होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कौन सा जीव मोनेरा जगत में शामिल नहीं है, ठीक है। कौन सा जगत जीव मोनेरा जगत में शामिल नहीं है? तो मोनेरा जगत में आपका नहीं शामिल है, डी नंबर, अर्थात जो कवक होता है ये आपका मोनेरा जगत में शामिल नहीं होता है। अब यहाँ पर बात करते हैं जैसे जीवाणु, तो जीवाणु कॉमा नील हरित शैवाल कॉमा माइकोप्लाज्मा मोनेरा जगत में शामिल होते हैं। मोनेरा जगत में एक कोशिकी जीव शामिल किए जाते हैं, ठीक है। तो मोनेरा जो जगत होता है उसमें एक कोशिकी जीव होते हैं, जैसे जीवाणु है, माइकोप्लाज्मा है, नील हरित शैवाल है, ये आपके एक कोशिकी जीव जंतु होते हैं, ठीक है। इसलिए इसे बोलते हैं कि इसमें आपके मोनेरा जगत में शामिल नहीं है, कवक आपका मोनेरा में नहीं आता है, ठीक है। और अगला अगर ये बात करें कि आता किसमें है कवक, तो कवक किसमें आता है? प्रोटिस्टा, मतलब होता है प्रो प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा जगत में आपका इसे लाते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन आपका कह रहा है विषाणु किस जगत में शामिल किए जाते हैं? विषाणु किस जगत में शामिल किए जाते हैं? तो ये आपके यहाँ पर किसी में नहीं शामिल किए जाते, किसी में नहीं किए जाते, इसका मतलब किस में किए जाते हैं? तो विषाणु अति सूक्ष्म एवं आकर्षकी वाले संरचना वाले होते हैं और ये जो उनका आवरण होता है न्यूक्लियर अम्ल द्वारा आपका घिरा भी होता है और इन्हें सजीव एवं निर्जीव की बीच की कड़ी माना जाता है। तो विषाणुओं को जंतुओं के वर्गीकरण से जगत में शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है। और ये हमारे अकशेरुकी होते हैं, ना ही इसमें होते, ना इसमें, ना किसी में होते हैं, इसलिए इसलिए इनको किसी भी जगत में यहाँ पर नहीं रखते हैं, ठीक है, समझ गए होंगे। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है अब तक खोजी गई सबसे छोटी जीवाणु कोशिका कौन है? अब तक की खोजी गई सबसे छोटी जीवाणु कोशिकाएं कौन सी है? तो यहाँ पर सबसे छोटी जीवाणु कोशिका आपकी यहाँ पर हो जाएगी सी नंबर, अर्थात माइकोप्लाज्मा, ठीक है। माइकोप्लाज्मा आपकी सबसे छोटी आपकी है। और माइकोप्लाज्मा कामा कह सकते हैं कि एक और होती है आपकी प्रोकैरियोटिक जीव, ठीक है, प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं।
इनके अंतर्गत देखा जाए तो जिसमें से कोशिका भित्ति का अभाव होता है और ये अब तक ज्ञात सबसे छोटी आपकी कोशिकाएं हैं। ये जीव मानव, पशुओं, पादपों, कीटों आदि में पाए जाते हैं। कोशिका भित्ति इसमें न होने के कारण इन पर प्रतिजैविकों का प्रभाव नहीं पड़ता है, जैसे कह सकते हैं कि पेनिसिलिन, ठीक है, पेनिसिलिन, बीटा लैक्टम, ठीक है, ये आपकी होती हैं जो माइकोप्लाज्मा के अंतर्गत होती हैं। थोड़ा सा आज आपको टॉप लग रहा होगा ये आपका जो टेस्ट है। कवकों का प्रयोग किया जाता है, तो कवकों का जो प्रयोग किया जाता है वो किसके लिए होता है? तो ये आपका होता है कवकों का प्रयोग। तो बारह का आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर, उपयुक्त सभी, मतलब कि खाद्य पदार्थों के रूप में भी होता है, अल्कोहल निर्माण में होता है, ब्रेड बनाने के भी निर्माण में आपका यहाँ पर कवकों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है लाल सागर को यह नाम क्यों दिया गया है? तो लाल सागर का नाम दिया गया है क्यों? क्योंकि विशिष्ट शैवालों की उपस्थिति के कारण, ठीक है, विशिष्ट शैवालों की उपस्थिति के कारण इसे यहाँ पर कह सकते हैं कि लाल सागर के नाम दिया गया है, ठीक है। वैसे आपके नाम जो होते हैं नील हरित शैवाल बहुतायत में पाए जाते हैं, लेकिन जब ये मर जाते हैं तो सागर का सामान्य नीला हरा रंग लाल भूरा प्रतीत होने लगता है, इसी कारण लाल रंग को यह विशिष्ट नाम प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है पादप जगत के वर्ग हैं, पादप जगत के वर्ग हैं, तो पादप जगत के वर्ग आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पर सभी हो जाएंगे। थैलोफाइटा भी होता है, बायोफाइटा भी होता है और ट्राइकियो, ट्राइकियोफाइटा भी होता है, मतलब ये सभी आपके इसके अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है थैलोफाइटा संघ के अंतर्गत शामिल नहीं है, तो थैलोफाइटा के अंतर्गत कौन नहीं शामिल है? तो सत्रह का सी हो जाएगा आपका कौन सा है, स्फेगनम, स्फेगनम, ठीक है। ये थैलोफाइटा कह सकते हैं कि थैलोफाइटा का जगत एक, थैलोफाइटा पादप जगत का एक संघ है, ठीक है, किसका है? पादप जगत का आपकी ये संघ है जिसके अंतर्गत सबसे सरल पादप शामिल किए जाते हैं। और इन पादपों का जो शरीर होता है जड़ तथा पत्तियों विभाजित ना होकर एक थैलस के रूप में होता है। इन पादपों में संवहन ऊतकों का अभाव भी होता है। और थैलोफाइटा संघ के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के शैवाल, कवक व लाइकेन भी शामिल किए जाते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले शैवाल, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने शैवाल यहाँ पर कौन से हैं? तो आपका अठारह का जवाब हो जाएगा ए नंबर, अर्थात नास्टॉक एवं एनाबीना, नास्टाक एवं एनाबीना ये आपके नाइट्रोजन स्थिरीकरण में से शैवाल आपके शामिल होते हैं। अगला है जिन पादपों में भोजन व जल के संवहन के लिए संवहन तंत्र पाया जाता है वे किस पादप संघ के अंतर्गत आते हैं? तो वो किसके अंतर्गत आते हैं? तो आपका हो जाएगा सी नंबर, अर्थात टाइक्रियोफाइटा के अंतर्गत आपके जल संवहन के लिए संवहन तंत्र पाया जाता है, वे हमारे किस में आते हैं? टाइक्रोफाइटा के अंतर्गत आते हैं।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से संबंधित बताइए। तो यहाँ पर देखो केचुआ किसमें होता है, ठीक है, केचुआ कह रहा है, और मकड़ी, सीप और आपका कौन है, मेढक, ये किसके अंतर्गत कौन आता है, सही मिलान के लिए है। तो देखो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा, तो यहाँ पर केचुआ आता है आपका थर्ड नंबर, अर्थात एनेलिडा में आता है, ठीक है। केचुआ किसमें आता है, एनेलिडा में। वहीं पर अगर बात करें मकड़ी तो आता है आर्थ्रोपोडा में आता है, और अगर सी की बात करते हैं तो सीप आता है आपका मोलस्का में आता है, मेढक हो जाएगा आपका कार्डेटा संघ में, ठीक है। ये चार आपका स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है अकशेरुकी तथा कशेरुकी नामक दो वर्गों में विभाजित है। तो अकशेरुकी भी हो और कशेरुकी नामक दो भागों में कौन विभाजित है? तो 25 का आपका जवाब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखो अकशेरुकी और कशेरुकी के अंतर्गत जो आते हैं वो आते हैं आपके संघ कार्डेटा। कौन होते हैं? संघ कार्डेटा आपके यहाँ पर शामिल किए जाते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन को ओर चलते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है अनियत तापमापी वस्तु जो जंतु होते हैं किस श्रेणी में आते हैं? अनियत तापमापी, अनियत तापमापी जंतुओं की श्रेणी में आते हैं तो वो हमारे कौन आते हैं? तो यहाँ पर हो जाएगा जवाब डी नंबर, उपयुक्त सभी, मतलब मत्स्य भी आती हैं, उभयचर भी होते हैं, सरीसृप आते हैं, वो अनियत तापमापी में आते हैं। अनियत तापमापी अर्थात तंतुओं के, तंतुओं के अंतर आते हैं, ठीक है, जंतुओं के अंतर्गत। अगला दिया है मछली का वातायस किस रूप में कार्य करता है? देखते हैं कि नहीं एयर ब्लड्स होते हैं, उनके फेफड़े होते हैं, वो किस रूप में कार्य करते हैं? तो वो किस रूप में कार्य करते हैं? यहाँ पर सी हो जाएगा सहायक श्वसन अंग और द्रव एस्थेटिक अंग दोनों के रूप में कार्य करता है। सहायक श्वसन तंत्र के रूप में और द्रव एस्थेटिक अंग के रूप में दोनों में काम करता है, उनके जो गलफड़े होते हैं, ठीक है। अगला दिया है कि पक्षी और चमगादड़ दोनों उड़ने में सक्षम होते हैं, फिर भी चमगादड़ पक्षियों से भिन्न होते हैं, क्यों? तो भाई क्यों भिन्न होते हैं? क्योंकि यहाँ पर कह सकते हैं कि मध्यपट डायफ्राम के कारण होता है, ठीक है, मध्यपट डायफ्राम के कारण होता है। ये क्या होता है इसको समझो कि पक्षियों में इनके स्थान पर वायुकोश पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त चमगादड़ बच्चों को जन्म देते हैं, जबकि पक्षी आपके अंडे भी देते हैं, ठीक है। दोनों की संरचना सेम होती है, लेकिन थोड़ा बहुत अंतर होता है। उनके जो वो होते हैं पैर, मतलब कह सकते हैं उनके पंखे होते हैं, ठीक है, उनके अतिरिक्त वायुकोश पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन कह रहा है भारत के राष्ट्रीय पशु का वैज्ञानिक नाम बताइए। भारत के राष्ट्रीय पशु का वैज्ञानिक नाम ये तो पता ही होना चाहिए, तो इसका सही आएगा पैंथेरा टाइग्रिस। पैंथेरा टाइग्रिस ये भारत के राष्ट्रीय पशु बाघ का नाम है, जिसका वैज्ञानिक क्या है, पैंथेरा टाइग्रिस है, ठीक है। और यह भारत की वन्यजीव संपदा का प्रतीक भी है। विश्व के लगभग दो तिहाई बाघ, दो तिहाई बाघ भारत में ही पाए जाते हैं। बाघों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ भी किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं तीस नंबर।
शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं? शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं भाई? तो क्या कहते हैं यहाँ पर वो हो जाएगा आपका सी नंबर, हाइबरनेशन। ठीक है, हाइबरनेशन कहते हैं। मतलब कि कह सकते हैं कि शीत ऋतु में बहुत से पशुओं की शारीरिक क्रियाओं अर्थात उपापचयिक जो क्रियाएं होती हैं तो दर तापमान कम हो जाता है और उनमें निष्क्रियता आ जाती है, अतः वे लंबे समय तक एक ही स्थान पर पड़े रहते हैं। यह स्थिति शीतल अर्थात यह स्थिति शीत निष्क्रियता प्रस्तुत काल अथवा शीत निद्रा कहलाती है। अगला क्वेश्चन आपका पूछा है, क्वेश्चन कह रहा है सबसे बड़ा एक कशेरुकी जीव कौन है? सबसे बड़ा एक कशेरुकी जो जीव है तो वो आपका बी नंबर हो जाएगा, अर्थात कालेरपा, कैलेरपा टैक्सीफोलिया। कालेरपा टैक्सीफोलिया आपका एक कोशेरुकी जो सबसे आपका बड़ा है, लगभग ये छः से बारह इंच तक वृद्धि करता है और यह हरे शैवाल की एक प्रजाति है और ये सबसे बड़ा आपका एक कोशिकी जीव जंतु है, जीव है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है जल में तैरने वाले पक्षियों में क्या विशेषता होती है? तो जल में तैरने वाले पक्षियों में जो विशेषता होती है वो आपकी होती है यहाँ पर ए नंबर, अर्थात जलयुक्त उनके पैर होते हैं। क्या होते हैं? जलयुक्त उनके पैर होते हैं, अर्थात इनकी जो अंगुलियां होती हैं एक जाल द्वारा परस्पर जुड़ी होती हैं। इसकी सहायता से ये पक्षी जल को पीछे की ओर ढकेलते रहते हैं। जल में तैरने वाले पक्षियों में बतख, वाटर रेल आदि प्रमुख होते हैं। ठीक है, चलो अगली क्वेश्चन की ओर चलते हैं, दो चार और बचे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्प विष रहित है? कौन सा सर्प विष रहित है? तो यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा आपको कमेंट करके बताना है इसका। ठीक है, हमने कई बार ये क्वेश्चन को रिपीट किया है कि इनमें से कौन सा सर्प है जो विष रहित है, आपको ये कमेंट करके बताना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है वह अकशेरुकी जंतु जो उभयलिंगी नहीं है। तो उभयलिंगी मतलब ना ही आपका अकशेरुकी हो ना डबल हो। ठीक है, तो ये आपका अकशेरुकी जंतु जो उभयलिंगी नहीं है, तो उभयलिंगी में आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर काकरोच। ठीक है, काकरोच अथवा तिलचट्टा, ये आर्थ्रोपोडा संघ का जंतु है और इस संघ के जंतु प्रायः एक लिंगी होते हैं और इनका शरीर त्रिस्तरीय संरचना अर्थात सिर, वक्ष और उदर में विभाजित होता है। इनके जीवन चक्र की जो प्रारंभिक अवस्था होती है लार्वा अवस्था होती है, बाद में ये विकसित होकर वयस्कों में परिवर्तित हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपका दिया है, क्वेश्चन आपका कह रहा है कार्ड निम्नलिखित में से किसकी प्रजाति है? कार्ड, कार्ड निम्नलिखित में किसकी प्रजाति है? तो ये आपकी एक मछली की प्रजाति है। कार्ड आपकी मछली की एक प्रजाति है जो कि कह सकते हैं गैडस वंश की मछलियों का सामान्य नाम है कार्ड, जो सामान्यतः समुद्रों अथवा झीलों की तलहटी में रहती हैं। कार्ड वाणिज्यिक रूप से अति महत्वपूर्ण मछली है। इसकी मुख्यतः तीन प्रजातियां होती हैं, अटलांटिक कार्ड होता है, पैसिफिक कार्ड होती है और ग्रीनलैंड कार्ड होती है। तीन जगह आपकी पाई जाती हैं।
अगला दिया है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड से सही मिलान कीजिए। सबसे बड़ा स्थलीय जीव, सबसे बड़ा स्थलीय जीव कौन हो जाएगा भाई? तो यहाँ पर सूची को मिलान करना है। तो भाई देखो, सबसे बड़ा स्थलीय जिला, स्थलीय जीव होता है आपका हाथी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाथी हो जाएगा। सबसे बड़ा स्तनी की बात करें तो सबसे बड़ा आपका स्तनी जीव होता है नीली व्हेल। क्या होता है? नीली व्हेल होता है। और शुतुरमुर्ग सबसे बड़ा पक्षी है, ठीक है। सबसे बड़ा पक्षी कौन है? शुतुरमुर्ग है। परंतु यह उड़ नहीं सकता है एवं इसका अंडा सबसे बड़ी कोशिका का उदाहरण है, ठीक है। सबसे बड़ा कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। तो आप स्क्रीनशॉट इसकी ले लीजिए। और इसके बाद आपका यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन आ चुका है और क्वेश्चन कह रहा है पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं। तो पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? जवाब आपका हो जाएगा डी नंबर, अर्थात उसे बोलते हैं आर्निथोलॉजी, आर्निथोलॉजी कहते हैं। वहीं पर अगर बात करें लिम्नोलॉजी, तो लिम्नोलॉजी में क्या होता है? तालाबों, पोखरों, झीलों आदि के जीवों का अध्ययन किया जाता है। यहीं पर आपने दिया है हर्पिटोलॉजी, तो हर्पिटोलॉजी होता है उभयचर एवं सरीसृपों का अध्ययन किया जाता है। मैलाकोलॉजी, मैलाकोलॉजी जो होता है वो किस काम में होता है? तो मोलस्का संघ के जीवों का अध्ययन होता है, ठीक है। मोलस्का संघ के जीवों का अध्ययन होता है किसमें? मैलाकोलॉजी में करते हैं। आर्निथो को आप समझ लिया होगा। तो इतने आपके क्वेश्चन हुए हैं। उससे पहले आपको बता दें, अगर आप हमारे दूसरे चैनल पे जुड़ते हैं, वहाँ पर आपका हमारा चैनल है only UP triple C by Dev, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि करंट अफेयर के डेली आपके यहाँ पर वीडियो पढ़ रहे हैं। पार्ट नंबर थ्री भी पढ़ चुका है, इसके पहले आपका यहाँ पर देख सकते हैं टू भी पढ़ चुका था, और इसके पहले आपका यहाँ पर आपका जो कि UPSSSSC संबंधी ESPECIAL टेस्ट यहाँ पर कराए जाते हैं, ठीक है। तो आप लगातार यहाँ पर इसको भी ज्वाइन कर लीजिए, UPSSSC By Dev जैसे ही डालेंगे तो आपको यहाँ पर वीडियो आ जाएगा, या हमने वीडियो के नीचे लिंक दे दिया है, आप डायरेक्ट वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब, शेयर सभी चीज़ आप साथ में करिए ताकि हमें भी अच्छा लगे और आपको भी पूरा पूरा ज्ञान मिल पाए। तो फ्रेंड्स हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो देखने के लिए आप वेट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।